नमस्कार, मैं डॉक्टर के एन सिंह बोल रहा हूँ इंद्रप्रस्थ ApolloHospital से। मैं वरिष्ठ गुर्दा रोग विशेषज्ञ हूँ। मैं आज आप लोगों को बताऊंगा chronic kidney disease, permanent kidney खराबी के मरीजों के कॉमन क्वेश्चन। सभी मरीजों के क्वेश्चंस होते हैं जो स्वाभाविक है। पहला क्वेश्चन होता है कि डॉक्टर साहब ये मेरी creatinine कैसे कम होगी, ये बढ़ती जा रही है। दूसरा क्वेश्चन वो लोग पूछते हैं कि डॉक्टर साहब मेरी किडनी ठीक हो जाएगी दवा से कि नहीं। तीसरा वो लोग पूछते हैं कॉमन क्वेश्चन, लेमैन क्वेश्चन उनका रहता है कि खाना क्या खाएं, जब दवा आप लिख देते हो मरीज जाने लगता है। तो पहला क्वेश्चन है कि मरीज ये पूछता है कि मेरी creatinine कैसे कम होगी। तो creatinine देखिए एक मार्कर है, एक ब्लड टेस्ट है जो आपको बताता है कि किडनी की खराबी कितनी ज़्यादा आपके अंदर है, एक अंदाजन बताता है आपको, ऐसा हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है। तो देखिए ऐसे सिचुएशन जब मरीज़ पूछता है कि मेरी creatinine कब कम होगी नहीं होगी, तो किडनी की खराबी हमेशा दो तरह की होती है, एक परमानेंट, एक टेम्परेरी खराबी होती है जिसको हम लोग एक्यूट किडनी फेलोर बोलते हैं, एक क्रॉनिक किडनी डिजीज। तीसरी चीज़ होती है परमानेंट किडनी फेलोर में भी एक्यूट फैक्टर होता है, जैसे किसी मरीज़ को इन्फेक्शन हो गया, उसने कोई दर्द की दवा खा लिया, डिहाइड्रेशन हो गया, लूज मोशन हो गया, तो उससे अचानक उसकी creatinine बढ़ गई। जो क्योंकि क्रॉनिक किडनी डिजीज़ के मरीज़ की तो धीरे धीरे creatinine बढ़ती, तेज़ी से नहीं बढ़ती, बट इस मरीज़ की creatinine बढ़ गई। तो ऐसे मरीजों की creatinine जब आप उचित इलाज करो और कारण का इलाज कर दो तो वो घट के फिर कम हो जाती है। लेकिन किसी की अगर परमानेंट किडनी खराब है तो कभी भी creatinine उनकी कम नहीं होती है। दूसरा चीज़ है कि creatinine जो आप खाना खाते हो, जो प्रोटीन खाते हो, उसका रिफ्लेक्शन है बॉडी में। तो जैसे कोई भी मरीज अगर नॉन वेजिटेरियन है तो उसकी creatinine थोड़ा जो है बढ़ी हुई आएगी, कोई वेजिटेरियन है तो उसकी creatinine घटी हुई आएगी। अब हमारे देश में सबसे बड़ी बात है, आप नॉन वेजिटेरियन हम उसको बोल देते हैं जो हफ्ते में एक बार चिकन खा लिया तो उसको कहता है मैं नॉन वेजिटेरियन हूँ। ऐसा नहीं है। क्या होता है कि आप कितना नॉन वेज डाइट लेते हो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रॉब्लम यह है कि इवन हमारे देश में जो वेजिटेरियन लोग हैं वो भी प्रॉपर प्रोटीन डाइट नहीं लेते हैं। तो मैं तो ज़्यादातर अपने मरीजों को कोई प्रोटीन रिस्ट्रिक्शन नहीं बोलता हूँ। जो मेरे पास पेशेंट आते हैं पेरिफेरी से, दूर से, चाहे मेरी फिजिशियन के एडवाइज रही हो उनके या किसी की, वो एकदम अपना दाल खाना बंद कर देंगे, प्रोटीन बंद कर देते हैं बिल्कुल से। वो ज़्यादातर जब आते हैं टर्सरी केयर सेंटर में तो माल न्यूट्र माल नरिश रहते हैं। ऐसे मरीज़ की ना तो डायलिसिस का रिजल्ट अच्छा होता है, ना किडनी ट्रांसप्लांट का रिजल्ट होता है। तो मेरी एक सलाह है, अगर कोई वेजिटेरियन है या वो भी वेजिटेरियन है जो हफ्ते में एक या दो बार नॉन वेज खाता है, तो उसका प्रॉपर असेसमेंट करके ही आप प्रोटीन रिस्ट्रिक्ट करें कि आपको प्रोटीन कम खाना है, क्योंकि नॉर्मल पर्सन की प्रोटीन वन ग्राम पर केजी होती है, किडनी वाले मरीज की पॉइंट एट ग्राम पर केजी होती है। कोई भी वेजिटेरियन पॉइंट एट ग्राम प्रोटीन नहीं खाता है एज पर इस नॉर्थ इंडिया की जो कल्चर है उसके अकॉर्डिंग। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है पेशेंट की हिस्ट्री लेना कि आप क्या खाना खाते हो, किस समय कितना नाश्ता करते हो, कौन-कौन सी चीज़ें खाते हो, कैसे खाते हो। फिर हम एक ब्लड का टेस्ट कर लेते हैं, सीरम एल्ब्यूमिन कर लीजिए आप, सिंपल। अगर किसी मरीज की एल्ब्यूमिन कम है तो इसका मतलब उसकी प्रोटीन इंटेक अच्छी नहीं है, तो उसको बल्कि हम उल्टा हाई बायोलॉजिकल वैल्यू प्रोटीन खाने के लिए बोलते हैं कि जैसे आपका न्यूट्रिशन अच्छा रहे। तो देखिए, एक चीज़ मैं बहुत दूर करना चाहता हूँ, कोई बंदा अगर अच्छे से मरीज अपना खाना खा रहा है और उसका न्यूट्रिशन अच्छा है, अगर उसकी creatinine थ्री है और कोई एक जो अपनी वेज प्रोटीन को रिस्ट्रिक्ट करके और creatinine को अपने 2.4 बताता है, बोलता है मेरी creatinine कम है, तो एक्चुअली फैक्ट यह है कि दोनों की किडनी बराबर ही ख़राब है, बल्कि ये जो कम creatinine वाला है ये ज़्यादा खतरनाक है। लॉन्ग टर्म इसके रिजल्ट ट्रीटमेंट में अच्छे नहीं होंगे क्योंकि इनकी इसकी अपनी खुद की इम्यूनिटी बहुत कमज़ोर हो जाती है। तो बिना डॉक्टर की सलाह के बिना अपना आप प्रोटीन रिस्ट्रिक्शन नहीं करें। दूसरा, खाने में होता है कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट कैलोरीज आपको एक्यूट देता है तो आप कार्बोहाइड्रेट प्रॉपर खाएं। फैट होती है तीसरी चीज़, जो फैट खाएं। चौथी चीज़ मल्टीविटामिन्स होते हैं तो वो रेगुलर मात्रा में लें, फल लें। अगर आपकी किडनी की खराबी एक एडवांस स्टेज में पहुंच गई है, जब आपका पोटेशियम हाई होने लगा है, तो आप ये संतरा, नींबू, मौसमी, नारियल, ये सब चीज़ें नहीं खाएं जिनमें पोटेशियम हाई होता है। अदरवाइज़ ज़्यादातर चीज़ें हम लोग अलाउ करते हैं खाने के लिए और पेशेंट को खाते रहना चाहिए और अपना रेगुलर चेकअप कराते रहना चाहिए। तीसरा जो सवाल पूछते हैं कि क्या मैं इससे पूरा ठीक हो जाऊंगा दवा से, मेरी अपनी राय है कि पेशेंट को ऑनेस्टली बताना चाहिए, काउंसिल करना चाहिए कि देखिए आपकी परमानेंट किडनी ख़राब है, और उसको प्रॉपर एजुकेट करना चाहिए कि धीरे धीरे ये किडनी की खराबी बढ़ेगी, आप इसमें घबराइए नहीं, ये कोई ऐसी बीमारी नहीं है कि एंड ऑफ लाइफ है। आपको मेडिकल ट्रीटमेंट से आप एसिम्टोमेटिक रहेंगे, आपको कोई तकलीफ़ नहीं होगी और आपको पता भी नहीं चलेगा। हम आपको रीनल रिप्लेसमेंट थेरेपी जो डायलिसिस या किडनी ट्रांसप्लांट के रूप में करते हैं वो करने पे मरीज फिर से स्वस्थ जीवन जीता है। तो मेरी यही सलाह है कि किडनी की बीमारी अगर किसी को है तो उसको पॉजिटिव वे में लें, अपने नेफ्रोलॉजिस्ट से मिलें और ट्रीटमेंट बहुत एडवांस है और पेशेंट हमेशा किडनी ख़राब होने से पहले और ट्रांसप्लांट के बाद भी स्वस्थ रहते हैं और रेगुलर अपना दिखाते रहें। Thank you.